अगर डॉल्फिन को बरफ ना खिलाया जाए तो उसकी जान भी जा सकती है क्योंकि डॉल्फिन कभी पानी नहीं पीती है अब आप सोच रहे होगे कि बड़े-बड़े समुद्रों में इनको बरफ कोई नहीं खिलाता है तो ये जिन्दा कैसे रहती है अच्छी जानकारी दें लेकिन लाइक और सब्सक्राइब करना मत बोलना दरसल बड़े-बड़े समुद्रों में डॉल्फिन मचलियों को खाकर 80-90% पानी की कमी को पूरा कर लेती है लेकिन जहां डॉल्फिन को कैद करके रखा जाता है वहां उनको मरी हुई मचलियां खिलाई जाती है जिससे उन को बरफ खिला जाता है